चनल कमल में आपके ये लाल जुका येशी शुफल मनो रत हो मेरे ये चौग चौग बेता तुम जो साधार होकुतार जोग जोग पेटा कमजियो सदार हो खतार अब तेरी पोर इचा करे मो इसमार देले आदा पेटा कुवर सेंग तुम्हें पालूम होना चाहिए कि तुम हमारे हमेली के खलोते बेटे हो और जब तक मा नहीं तुम्हें देखता हमारा दिल नहीं लगता है तो पिता जी मुझे किस लिए है पिता जी मुझे किस लिए है पुलाया नहीं माजरा कुछ समझ में पिता जी मुझे किस लिए बुलाया है मैं तुम्हे जरूर बताउंगा तन्न दुआ मुझे लेगा रुपया देने हजाए तन्न दुआ मुझे लेगा रुपया देने हजार शाब हमल उसके मकाद हो कर देने तर्या तन्न दुआ हराम जादा हमारी हमेली से तीन हजार रुपय ले कर गया तीन साल हो गए ना तो सूरत दिखाने के लिए आहे ना मेरा एक पैसा वापस किया है क्या कहा पिता जी उस हराम जादा कि इतनी हिम्मत हो गई कि ना तो पैसा दिया पैसा तो देना दूर साल हवेली पर सूरत दिखाने तक नहीं आ रहा वो और तू जा आज हमारा एक एक पैसा वसूल कर ले कर आ रहा है तो चिंता मत कर पिताजी मा चिनल दॉपा से एक-एक पाई वसूल कर ले कि यह लाओगा हरम यह इस वक्त में नंद्वा को रुपे दिये थे उस वक्त तु मौझूद था तो हमारे बेटे कोर्सिंग के साथ जाँ और नंद्वा से एक-एक पैसा वसूल कर ले करा अच्छी बाथ ही बेटा कोर्सिंग मैं चल लहा हूं आराम करने के लिए लेकिन नंद्वा से हमारा पैसा तुम भेकर मत करो पिता जी आप चलका हवेली पर आराम किजिए अगर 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 हम लोग को पिता जी ने आदेर दिया है कि जाकर नंद्वा के पाथ से रुपे लेकर आओ क्यों ने क्यों आई एक बात पाथा नंद्वा के घर में उसकी पत्नी वह उसका बेटा रहता है न आ सुदर कन्या भी है किया कहां नंदुबा के घर में कि सुन्दर सुजील करने भी है कुछ हाँ कुछ हाँ कुछ हाँ कुछ हाँ कि अला कितनी बार काया मेरे सामने भोड होड़ काथ की हची मा पाता का वार्य भाख्ट भाजा आए ने तो आज हम चलते हैं लेकिन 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 इस बात की है इस वक्त वह थारा वर्थ की है अच्छानी में भरपूर है हो गजवर गज़ा हरा मिलाल तब तो हम उस सुंदर सुशिल कन्या का दीजारा वस करेंगे चल हम लोग चलते हैं तो आज मदू होच हुआ जाए ले मेरा मन मेरा मन मेरा मन आज मदू होच हुआ शरारत करने को लेल चाहे रे मेरा मन चाह बालिक चाह गारी भी किसुने देना किसुने देना सारो पर हम गरीब के परभू के पाल तुम्हेरी है सारो पर हम गरीब के परभू के पाल तुम्हेरी है बने सक चैन से कटिते यही दुनिया हमारी है बेरी नजिरों ने मेरे स्वानी की है भगवान की मूदते मेरी नजिरों मेरे स्वामी की आहे भगवान की मूदते अगारी बोते हो मंदिर है तमावन की पुझार हलो हलो आदि के मारे अरबिंद वर्मा मानने परधान जी ग्राम अकवनी के रहने वाले जयतावनी के रहने वाले है और उनका खासतोर कहना है सूरत की मा आप यह सोमनास स्या के मुलाकात कर लिए बहुत पेचानी से याद करें तरब जी जहां पर हो कि पर अगर करके मिल लें सूरत की मा ऐसानी यह बताव भूजं टयार है नहीं स्वामी क्या अज घर में खाना कठी काना नहीं है आज मैं किया बना दूँ बच्चे स्कूल गए और भी आतोंगे मुझ से खाना मांगेंगे तुम्हें कहां से मैं दूँगर इस वान किया है सामी घर में कुछ नहीं है कुछ नहीं सामी सुरच की मा अब क्या होगा सुरच की मा कोई उपाए बताओ कैसे बच्ची भूख से, प्याकुल हैंगे, एक पास समय में आ रही है, कौन सी बात, अगर तुम ठाकुर गरम से की बात चिले जाए, पांच जवार पर लाई, कौन चल जाएगा स्वामी, हाँ स्वामी, लेकिस शूरज की मा, शीय तुम नहीं जाए, कि आज छे महीने हो गए, मैं ठाकुर शाहब से, तीन हजार रुपिया लेकर आया थे, ये बताओ, फिर उनके पास हम अगर जाएंगे, तो रुपिया देंगे, इनकार कर देंगे, कैसे जाओ सूरज की मा, मेरी हिम्मत नहीं पड़ती है, दही ने शामी, वो ठाकल बहार दयालो है, वो जब देंगे शामी, हाँ ठीक है, शूरज की मा, अगर तुमारी यही बात है, तो मेठा कुर्जी के पास जरू जाओगा, हाँ सामी तेक बेटा कुर्सिंग गया है नंदुआ के अहाँ, वो अभी तक वापस रही आया है, अरे भाईया जिस काम के लिए जाते बिना हासिल के वापस आते ने हैं, ठीक है मैं उसका इंतिजार करूँगा, अच्छे, कौन जिए नहीं अरे ठाकुर्साब, बड़ी खुशी की बात है, खुशी इस बात की है, कि परसों बात नंदुआ आया है, नंदुआ ठाकुर्साब, नमस्ताब ठाकुर्साब, मैं कुछ कहना चाहता हूं आपसे, इसा है इधर तो नहीं, पाइसे लाए हूँ, लेने आया हूँ, लेने? था कुछ कहिना चाहता हूँ और करीबों के दाता करीबों के दाता दया मुझे पे कीजे करीबों करीबों के दाता दया मुझे पे कीजे करीबों के दाता करीबों के दाता और दया मुझे पे कीजे मुझे पाँच हाँचार रुपिया अज तू पाँच हजार रुपे ले के लिए हमारी हवेली पर आया है सबसे पहले ये बता कि आज के तीन साल पहले तू हमारी हवेली से तीन हजार रुपे ले कर गया था तीन साल में ना तो हमारी हवेली पर सूरत दिखाने आया है ना मेरा एक पैसा वापस किया है शाब क्या करूँ मैं मजबूर था मजबूर नदुआ औरे करीब इंसान तो बहुत बढ़ा हराम चाहता होता है क्या हमारी हवेली में रुपे लगा हुआ है जो तुझे हला करते दुआ पिता जी ये क्या कर रहे है क्या नंदु कागा पर हाट उठा रहे हो इन करीबों के साथ ऐसा ही करना ठीक है बेटा कुवर सेंग ये वही नंदुआ हराम चाहता है जो हमारी हवेली से तीन हजार रुपे लेकर गया था तीन साल ना तो हमारा रुपे वापस गया ना हवेली पर सूरत दिखाने के लिए है और आज ये पाच हजार रुपे लेने के लिए है पिता जी जड़ा सोचो अगर आज ये गरीब नहीं होता तो हम लोग के लिए अफिक गरीबों की मदद करना तो हम लोग का परब करता है पिता जी तो क्या तुम्हारे कहले का मतलब है कि हम इसे रुपे दे दे बेटा खुवर से तुम हमारी हवेली का वसूल अच्छी तरह से जानते हो जानता हो पिता जी का बात है नंदुगा का चुटे सरकार बात चुटे सरकार मैं कैसे तुम से कहूं चुटे सरकार आत तीन दिन हो गए घर में मेरे चूला नहीं चलाए बच्छों भूख के मारी पिलक रहे हैं चुटे सरकार क्या कहा तीन दिन से तुमारे घर में चूला नहीं चलाए तुमारे बीवी बच्चे भूखों मर रहे हैं अरे तुमें पहले आ जाना चाहिए था तो चिंदा मत करो नंदुगा का तुमारी मदद मैं करूंगा मैं चुटे सरकार पाच जार रूप्रे किस दरुवत है हरमिया कि इस्टांप पेपर लेकर आया है अरे ठाकुरता है यह रामिलाल कभी गाफिल ले रेता है इस्टांप पेपर हर वक्त अपने पास रखता है इसी लिए तो मैं तुम्हें अपनी सहबेली का सबसे वफादार कुट्ता समझता हूँ और इस इसतांप पेपर पर नदुबा के अंगचे लगवा नची बाते है इढार यांखे अब्दॉ स्थ को exacerb अब्दुर्ट्व जब बार यह जम्ला पर के रहार है 21 बाबाबाजी के चन्रों में देरें बाद बहुत हुआ है तुम्हें पैसों की जरूरत है हाँ तुम्हारे अंगूठे की जरूरत है इस्टांप पेपर पें गूठा लगाओगे तो पैसे पाओगे कि एक मिनिट मैं छोटे सरकार से बात करना चाहता हूं कि आपके तेन सार पहले मैं आपके यहां से तीन हजार रुपे लेगे थे यह बताओं कि कब अंगूठा नहीं लगा था आखिराज अंगूठा लगाने की बात क्या है का कारण है इसका कारण है जब दुनिया के वसूल बदल गए तो मेरी हबेरी का वसूल कुना बदल जाए नंदू क्या तुम यह बता सकते हो कि संसार में रहने वाला हर एक प्राणी उसके मस्तक पर लिखाए हूई इमालदार है नहीं बस यही कारण है अगर तुम्हे रुपे चाहिए अंगूठा लगा रुपे लिखा जाओ लगवारें उठाओ कर दो पेटा क्वर्चेंग चाओ नद्वा को पाँछ हजार रुपे देदो ठीक है पिताजी एहरा मिलाल नंदु को जाकर तीजोई से पाँछ हजार रुपे निकाल का देदो हरमिया इस स्टांप पेपर पे क्या लिखा तुने ठाकर सहब यह गवार मुर्खान में ज्यादा कागच समझ के उठा लगा दिया बाकी कागच को हमने भर दिया हमने स्टांप पेपर पे यह लिखा है कि आज के बाद नंदु अपना खेत और खलियान और यह माकान सब करता ह है आप लोगों के ना है वाँ हरावी लाल वाँ से तुमने बहुत अच्छा किया बेटा कोर से अब यह हराम जादा नदुआ रहेगा जीवान भर हमारा गुलाम लेकिन आज मैं तुम्से कुछ कहना चाहता हूँ यह कहना चाहता है पिता जी रका मेरे घर की लिए जा रहा है रका मेरे घर के लिए जा रहा है नहीं मेरे दिल का सबर हो रहा है नहीं मेरे दिल का पेटा कुवर सेंग यह हराम चाहदा करीब इंसान हमारे घर ते रकम लेकर जा रहा है लेकिन यह रकम इसके घर तक नहीं पहुचेदा पिता जी हरमिया तो इसी वक्त मेरे साथ चाल तो क्या सबता है कि मा यह रुपे ले जाकर अपने बीबी और बच्चों को खिलाओंगा मैं यह रुपे तेरे घर तक नहीं पहुच ले दूँगा आ रहा है मेरा बेटा कुवर सेंग जब तक तो से रुपे छिन नहीं लेगा तब तक वापास नहीं लेगा कि यागे राम फिर भाई चाप गविया पठाना करें ना लें यह भाई भी सुपादे रहें बहुत वाद्वा सुक्रिया चंदर पैसे मिल गया है अब चलो में अपनी घर दो चुटे सरकार आखे भाद क्या है कुछ मुझसे गल्ती हो गई गल्ती तुस्टर नहीं बलकि मुझसे हुई है मुझसे माने तेरी गरीबी देखकर तेरी मुसीबन देखकर माने तेरी मदद किया लेकिन मैं यह नहीं जाता था कि तू इतना नीच और गिरा हुआ इंसान दिक लिए तूने मेरे नोकर हरामिला के कबर से इसके पर चुनाएं नहीं ठाकुप शाप कैसी बात तो है मेरा नोकर हरमिला जोट नहीं बोलता हरमिया तलासी ले साले के जे में अरे ठाकुरत हम यह बहुत बड़ा हराम ज्यादा कमीना है जे चोरी मेरे पैसों को किया जो होताब में तरकाती थी नंदवा यह पैसे आप भी दिये थे उन्हीं पैसे हैं नंदवा आज शक तीन साल पहले तुम मेरी हवेली शक तीन हजार पे लेकर रहा था उसका ब्याद दिया लेकिन मुझे वो रुपयाई श्रीवक्त और भी चाहिए ठाकुर्शाब श्रीवक्त मैं खाँ पाऊगा पैसा कहीं से लेकर आज तोड़े दिन की महला दिजे तुझे थोड़े दिन की नहीं बल्कि एक मिनार्ट की महला नहीं मिलने वाली है ठाकुर नदूँ तरैकमेरितू पाई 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 रकमेरितू पाई पाई अदाकर अरेपेहया इसमे जराना किया पैसा देने में गर आना कानी तो रख दूँगा तेरी में हस्ती नदुखा च्छुटी सरकार, नहीं अपसे दमे ससरकार इठाओ नगी ऐसा सीतमु हम सरकार इठावो जराखाप भगवान का तुम को